तो हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो आज हम Class 7th सहायक वाचन खंड 1 नैतिक शिक्षा और पाठ 5 सहनशीलता, इस लेसन के क्वेश्चन आंसर सॉल्व करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो सहनशीलता व्यक्ति के सहने की क्षमता कहलाती है सहनशीलता। इसमें पहला प्रश्न है अपना, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला है, संसार में उस व्यक्ति को सफलता मिलती है जो खाली स्थान से घबराता नहीं है, तो दुखों से। दूसरा है, खालिस्तान प्रतिदिन गोदावरी स्नान करने जाते हैं, तो संत एकनाथ। और तीसरा है, खालिस्तान यूनान के महान विचारक एवं दार्शनिक थे, तो सुकरात। चौथा है, सरदार भगत सिंह खालिस्तान और गुरु राजगुरु स्वतंत्रता के लिए फांसी पर चढ़ गए, तो सुखदेव। तो पहले का आंसर है दुखों, दूसरे का है संत एकनाथ, तीसरे का है सुकरात और चौथे का है सुखदेव। अगला है लघुत्तरीय प्रश्न। इसमें पहला है, सहनशीलता से आप क्या समझते हैं? तो उत्तर है, सहनशीलता व्यक्ति की सहने की क्षमता सहनशीलता कहते हैं। दूसरा है, समाज सेवा करने वाले व्यक्ति में कौन-कौन से गुण हैं? तो इसका उत्तर है, समाज सेवा करने वाले व्यक्ति में निम्नलिखित गुण होते हैं, जैसे पहला समदृष्टता, दूसरा सहानुभूति तथा तीसरा सहनशीलता। और अगला प्रश्न है, इसको छोटा कर लेते हैं। प्रश्न 3, संत एकनाथ के पीछे ओछी मानववृत्ति वाले व्यक्ति का व्यवहार कैसा था? तो इसका उत्तर है, संत एकनाथ के साथ ओछी मानववृत्ति वाले व्यक्ति का व्यवहार बहुत अच्छा था। वे जब गोदावरी से स्नान करके आते, वह उन पर कुल्ला कर देता था। एक दिन तो उन पर 107 बार कुल्ला किया, जिससे संत को गोदावरी में 107 बार स्नान करना पड़ा। अगला प्रश्न है प्रश्न 4, ओछी मानववृत्ति वाला व्यक्ति संत एकनाथ के चरणों पर क्यों गिर पड़ा? तो इसका उत्तर है, संत एकनाथ की सहनशीलता को देखकर उस ओछी मानववृत्ति वाले व्यक्ति को अपने ऊपर लज्जा आई और वह संत एकनाथ के चरणों पर गिर पड़ा। और अगला प्रश्न है 5, क्रांतिकारियों ने भगत सिंह की परीक्षा किस प्रकार ली? तो इसका उत्तर होगा, क्रांतिकारियों ने भगत सिंह को अग्नि शिखा पर अपना हाथ रखकर परीक्षा देने को कहा। भगत सिंह ने अग्नि शिखा पर अपना हाथ रख दिया। देखते देखते चर्बी उनके हाथ से गिरने लगी, लेकिन वे हंस हंस कर बातें करते रहे। इस प्रकार क्रांतिकारियों ने भगत सिंह की परीक्षा ली। अगला प्रश्न है छह, इतनी भीषण उमड़ घुमड़ पर और गरजने के बाद वर्षा हो होनी ही थी। सुकरात ने यह बात क्यों और किससे कही? तो इसका उत्तर होगा, सुकरात की पत्नी सुकरात से झगड़ रही थी। सुकरात मुस्कुराते रहे और बाहर जाने लगे। इस पर उनकी पत्नी को और क्रोधित आया और उन्होंने पास रखी गंदे पानी की बाल्टी सुकरात के ऊपर उड़ेल दी। इस बात पर सुकरात ने अपनी पत्नी से कहा, इतनी भीषण उमड़ घुमड़ और गर्जन के बाद वर्षा तो होनी ही थी। तो I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो और अगर आप लोग नए हों तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।